आप सभी साथियों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वाला वीडियो एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि ये टॉपिक है इसका SAMANYA Vigyan, Surya Vigyan, Yog Vigyan, Param Vigyan. ये साइंस के जो ऊपर है कि साइंस जो है वो क्या चीज़ होती है और उसको हमको किस किस लेवल की साइंस हो सकती है उसके बारे में मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा कन्फ्लिक्ट जो है वो साधकों के जीवन में रहता है कि साधना जो है करना ये वैज्ञानिक नहीं है, ये विज्ञान नहीं है, ये विश्वास नहीं है, अंधविश्वास है, इस तरीके की बातें रहती हैं। वैसे आप अगर वीडियो मेरा देखेंगे, ये जो एक सौ चौंसठ नंबर वाला ज्ञान और एक सौ पैंसठ नंबर वाला भक्ति, तो आपको बात उसमें से एक बात समझ में आ जाएगी कि जो भक्ति का जो आधार होता है वो ज्ञान होता है, और इसी तरीके से जो होता है जिसको कहते हैं अंधभक्ति, अंधविश्वास का जो आधार होता है वो अज्ञान होता है। दोनों चीज़ों में डिफरेंस होता है। एक विवेकपूर्ण दृष्टि होती है, एक अविवेकपूर्ण दृष्टि होती है। अब ये पॉइंट को समझने के में थोड़ा सा आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी यह है कि हमको ये पॉइंट इसलिए मालूम होना ज़रूरी है कि जो हम भी जो हम साधना कर रहे हैं वो किस प्रकार से हमारे जीवन को परिवर्तित कर रही है, हमारे स्थूल रूप से यानी भौतिक जीवन को भी प्रभावित करती है और उसके साथ साथ हमारे आध्यात्मिक जीवन को भी प्रभावित करती है। दोनों मिले हुए हैं, दोनों अलग अलग नहीं है। इस सेपरेट बुद्धि वाली बात आती कहाँ से? तो उसके लिए आप जो ज़्यादा दिमाग में जोर पर डालने की ज़रूरत नहीं है। मैं वीडियोस में लगातार बताता हूँ, समय का प्रभाव ऐसा है। कली बाधा वाला वीडियो देखिएगा दो सौ सत्ताईस नंबर वाला, और असुर असुर प्लेस देखिएगा, ये दो मेन तो कम से कम देख ही लीजिएगा। और तीसरी बात, ये अपूर्ण गुरु तीन सौ छः, तीन सौ आठ नंबर और तीन सौ सत्ताईस अपूर्ण से मार्गदर्शन। ये कुतर्क करने वालों की कोई कमी नहीं होती कि जिसको कहते हैं कि हर चीज़ को स्थूल को समझना है लेकिन हमको सूक्ष्म समझना ही नहीं है, तो उसी में समय नष्ट होता रहता है। लेकिन साधकों को इस डिबेट में नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन डिबेट में नहीं पड़ने के साथ साथ कुछ उनके पास एक तथ्य भी होना चाहिए, और वो सॉलिड जो अगर तथ्य मिल जाए तो क्या होता है कि कन्फ्यूज़न दिमाग में अपने नहीं रहता। और दूसरा क्या होता है, वो बहुत ही एक मन में कन्विक्शन दे देता है कि जो हम काम कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं, पूर्ण वैज्ञानिक दृष्टि से कर रहे हैं। तो वैज्ञानिक और नौ वैज्ञानिक क्या अभी आपको पूरी चर्चा में समझ में आएगा कौन कहाँ पे खड़ा हुआ है, कौन कितना बड़ा वैज्ञानिक है, वो अपने आप में समझ में आ जाएगा। साइंस टेक्नोलॉजी क्या है, साइंस क्या है, वो सारी बातें भी समझ में चर्चा में आ जाएंगी। बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, और मेरे ख्याल से पहली बार इस तरीके का वीडियो आपको शायद सुनने को भी मिले कि जिसके अंदर में जितनी कैटेगरीज हो सकती हैं साइंस की इस पूरे ब्रह्मांड के लेवल पे और ब्रह्मांड के आगे के लिए, क्योंकि जो जिन्होंने भी मुंडी या पंचमुंडी आसन वीडियोस देखे होंगे वो समझ रहे होंगे कि ब्रह्मांड से भी कितने ऊंचे से ऊंचे स्तर होते हैं।
ब्रह्मांड से ऊपर प्रकृत्यांड आएगा, प्रकृत्यांड के ऊपर मायांड आएगा, उसके ऊपर शक्तांड आएगा। शक्तांड के दो स्तर होंगे, फिर ईश्वर होगा, सदाशिव होंगे, वहाँ तक जाके। और उसके आगे के भी चार स्तर और, फिर वहाँ परमशिव की स्थिति होगी, वहाँ जाके वो जो परमशिव जो होंगे उनका स्थान है, उन मुंडी वाला जो वीडियो है आप देखेंगे तो समझ बात आएगी। तो मैं इसकी चर्चा का प्रारंभ इस वीडियो से करता हूँ कि ये जो है भगवान, ये है वीडियो नंबर तीन है भगवान का स्वरूप शिव शक्ति बिंदु, और भगवान का ये वीडियो नंबर चार है संसार की रचना। संसार की रचना वाला वीडियो इंपॉर्टेंट वीडियो है, वो उसको समझ लेंगे तो साइंस समझ में अपने आप आ जाएगी। जब परम शिव की जो स्थिति थी, यानी निराकार जो कि है, उनका एक शरीर निराकार रूप माने, उसमें उन, उनकी शक्ति उसके उनमें मर्ज है, मिली हुई है, अलग से कुछ भी नहीं है। अब जब उनके मन में प्रेरणा उत्पन्न हुई कि हमको सृष्टि की रचना करनी है या कुछ हमको दिव्य लीला देखनी है, तो वो उनकी शक्ति जो वो जागृत हुई। जब जागृत हुई तो वो उनके पूरे शरीर में एक वाले बिंदु यानी डॉट मान के कल्पना करी जाए तो वहाँ पे डॉट में शिव शिव भी है, परम शिव भी है, वहाँ उनकी महाशक्ति भी है। वहाँ से महाशक्ति जो है उन्होंने अपना संरचना प्रारंभ करी उस बिंदु से। सबसे पहले उन्हें सूक्ष्म सृष्टि की रचना करी, जिसको कहते हैं शुद्ध सृष्टि। वो माया से आगे की चीज़ है, वहाँ पे माया नहीं है। उसके बाद उन्होंने अशुद्ध सृष्टि की रचना करी, जहाँ पे माया है। अशुद्ध सृष्टि में जो है बहुत सारे ब्रह्मांड बना दिए उन्होंने, अनंत। उसमें से एक ब्रह्मांड है जिसमें हम, हमारा पृथ्वी लोक है, उसमें हम रह रहे हैं। हमारी ये पोजीशन है। ये पोजीशन अगर बताए तो हम जो हमारा जितना ऊपर से सृष्टि उस बिंदु से लेके और जैसे जैसे हम नीचे आते चले जाएंगे सृष्टि में, यानी हम अपने स्तर पे आप बात करें, अपने ब्रह्मांड में और अपने पृथ्वी लोक में और अपने स्वयं की बात करें, अपने अपने हमारा जो भी परिवेश है उसकी बात करें, ये स्थूल सृष्टि है। और जितना नीचे पहुंच गया उतना हमारे में क्या आएंगे, अज्ञानता ज़्यादा आएगी। उसका कारण क्या है कि जो सृष्टि का जब निर्माण कर रही है वो माँ, जो माँ जो कर रही है, तो वो कुछ ना कुछ उसमें अपना ही जो चेतना का स्तर है वो कम करती चली जाएंगी नीचे के स्तरों में धीमे धीमे, और तभी वो कहना चाहिए वहाँ पे अज्ञानता की स्थिति पैदा होगी। तभी वहाँ पे फिर उन्होंने विविधता कर दी, खूब सारी चीज़ें बना डाली, पक्षी, पशु, मनुष्य, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें बना दी। वो रचना करी और साथ साथ जो है उन्होंने अपनी जो चेतना का है, चेतना का जो है लेवल उसको वहाँ पे कम कर दिया। तो उसमें अविद्या आ गई, अज्ञानता आ गई। अब उससे सारे इसके कारण से द्वंद्व प्रारंभ हो गए। अब वो द्वंद्व में सारी लीला चल रही है अपने आप, उसी द्वंद्व में ही प्लस भी हो रहा है, माइनस भी हो रहा है, अच्छा भी हो रहा है, बुरा भी हो रहा है।
मनुष्य जो है उसको उन्होंने कर्म फल के जो है सिद्धांत के अनुसार बना दिया कि जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। बाकी सबको तो उन्होंने भोग योनि बना दिया कि जैसा भोगना होगा भोगोगे, पूर्व जन्मों में जैसे जैसे काम करे होंगे उसके हिसाब से जो भी उनको योनि मिली होगी मनुष्य के अलावा वो भोगो, तो वो भोग रहे हैं वहाँ पे। लेकिन मनुष्य को एक फ्रीडम दे दी सोचने की और काम करने की, तब मनुष्य अपना काम कर रहा है, लेकिन वो है अविद्या में ग्रस्त। अगर अविद्या में ग्रस्त न हो तो लड़ाई झगड़ा हो ही क्यों? क्यों एक दूसरे से द्वंद्व की बात आती रहे, एक दूसरे का गाली गलौज क्यों होता है? कि बहुत सारे जितने भी द्वंद्व हो सकते हैं हर लेवल पे ही होते हैं। तो इसको जब साधना के द्वारा द्वंद्व की स्थिति को समाप्त करते हुए द्वंद्वातीत स्थिति में जाना पड़ता है। अब वो द्वंद्वातीत स्थिति होती है तृतीय नेत्र तक पहुंचने की स्थिति। जब वहां तक पहुंच जाए तब मान लें कि अब वो अब ऐसी स्थिति में है कि वो रिवर्स नहीं जाएगा, उल्टा नहीं जाएगा, यानी कि नीचे की तरफ फिर नहीं गिरेगा, वो ऊपर आगे धीमे धीमे वो जो परम शिव है उनका जो बिंदु वहाँ पे वहाँ तक पहुँच जाएगा वो, अगर वो यदि साधना करता रहे। अब ये बात अगर समझ में आ रही है तो हम अगर स्थूल रूप की बात करें, जो हमारा संसार है इसमें हम रह रहे हैं, हमारा भौतिक जीवन जैसे चल रहा है, नौकरी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, घर में रह रहे हैं, अपने परिवार के साथ रह रहे हैं, या जैसे भी है, समाज है हमारा, सब कुछ है इस तरीके से, इसकी हम बात करें तो यहाँ पे जो जो फिजिकल चीज़ें हम सामने देखते हैं जिसको भी, उसमें हमारे को जो भी हम विज्ञान, जो भी हमारे में विज्ञान की हम बात करें, जिसमें फिजिक्स की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें, बायोलॉजी की बात करें, इस टेक्नोलॉजी में बहुत सारी टेक्नोलॉजी हो सकती है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें, सिविल इंजीनियरिंग की बात कर लें, कंप्यूटर साइंस की बात कर लें, ये सब जो हम देखते हैं, ये ये सब <clears throat> जो जानकारियाँ हैं ये SAMANYA Vigyan की श्रेणी में आती है। इसका सामान्य क्यों कहा जाएगा? क्योंकि ये जो है एक किसी एक खास पर्पस को या किसी खास प्रॉब्लम को एड्रेस करती है। जैसे कि मान लिया कि बिजली का आविष्कार हुआ, तो बिजली का आविष्कार होगा, उसने बहुत सारी चीज़ें जो है उसके कारण बिजली से जो है चल रही हैं, तो उसने हमारे जीवन में बहुत सहूलियत पैदा कर दी। लेकिन क्या बिजली ने हमारा जो है <clears throat> सीधे सीधे हमारा जो है और सारी परेशान परेशानियाँ जो हमारे जीवन में उलझने होंगी उनको समाप्त कर दिया? सारे दुखों का समाप्त कर सकती है? नहीं कर सकती। जितना वो काम कर सकती है उतना करेगी। उसी तरह से बल्ब का आविष्कार हुआ तो बल्ब ने हमको रोशनी दे दी, उससे हमारा बहुत जीवन सुखमय बना। तो लिमिटेड है, लेकिन हर चीज़ कार बनी तो उसमें भी हमारा लिमिटेड रोल है कि हमको इतनी जितना हमको उससे सुख मिलना उतना ही मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। ये सब बातें जो है ये लिमिटेड वर्ड जहाँ आ रहा है वहाँ पे SAMANYA Vigyan हो गया। अब उसी चीज़ को SAMANYA Vigyan को करने के लिए ज़रूरी है, उसके लिए SAMANYA Vigyan कहाँ भी क्यों जाएगा उसको, वो है कि जिसको कहते हैं भेद दृष्टि होती है कि हम अलग हैं और चीज़ अलग है। हम एक ठीक है, उसमें एक इच्छा की ज़रूरत पड़ेगी कि हमको ये चाहिए तभी तो कोई काम करेगा, कभी तो आविष्कार की बात आएगी, और उसको आविष्कार करने के लिए वो बड़े मेहनत करेगा, उसको कर्म शक्ति चाहिए होगी तो वो भी करेगा अपना। लेकिन ये जो है, ये योगी जो है, जो परम जो कहते हैं सच्चे योगी, यानी जिनका कुंडली जागरण हो गया, वो वाला ये विज्ञान नहीं है। ये अभी योगी से नीचे वाला है, यानी अयोगी का विज्ञान है।
अयोगी का विज्ञान जहाँ होगा, वहाँ पे द्वंद्व हमेशा ही रहेगा। तो इसलिए उसको अज्ञानी का विज्ञान भी कहते हैं, तभी वो किंतु परंतु होता रहता है और फिर एक डिस्कवरी हुई, उसके बाद दूसरी गलत कर दी। तो क्यों ऐसा होता है, अज्ञानी का विज्ञान क्यों कहा जाएगा? क्योंकि क्यों ऐसा हो रहा है कि डिस्कवरी जो होती है वो आर्म्स एम्यूनिशंस की हो रही है, एटम बॉम्ब की, हाइड्रोजन बॉम्ब की हो रही है, या ऐसे ऐसे हो रहे हैं कि एक दूसरे को मारने के लिए वायरस पैदा कर रहे हैं, केमिकल्स पैदा कर रहे हैं। ये जो हो रहा है कि जासूसी वाले सॉफ्टवेयर बन रहे हैं, हैकिंग वाले सॉफ्टवेयर बन रहे हैं, या कहना चाहिए इस तरीके की क्यों हो रहा है, ये सब कहाँ से हो रहा है? ये अज्ञानी का विज्ञान है। इसको आप इस पूरी अज्ञानी का विज्ञान कह लें, प्लस उसमें जो भी जो अच्छे काम भी हो रहे होंगे उसको मान लीजिए कि वो ठीक काम हो रहे हैं, लेकिन टोटल दोनों दोनों कामों को मिलना है, वो कंप्लीट साइंस नहीं नहीं है। वो स्थूल विज्ञान के जो सिद्धांत हैं, जो फिजिक्स फिजिक्स के सिद्धांत हैं, उन सबों को लेके चलती है। अभी मैं आपको जब योग विज्ञान की चर्चा करूंगा तो जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि ग्रेविटेशनल जो फोर्सेज होती है, यानी गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है, वो एक बल को माना जाता है फिजिक्स में, लेकिन योग की दृष्टि में ग्रेविटेशन ग्रेविटेशनल फोर्स या कोई भी फोर्स जितनी भी हम अभी जो SAMANYA Vigyan में देखते हैं, वो वहाँ पे सब वो वॉयलेट कर देते हैं, उसको छिन्न भिन्न हो जाएगी, वहाँ कोई मतलब ही नहीं है। एक जैसे किसी वीडियो में मैंने बताया था शायद, या तैलंग स्वामी का आप देखेंगे, तैलंग स्वामी जो कि काशी के सिद्ध संत रहे हैं, वो जो है वो 280 साल की उम्र रही उनकी, तो कैसे वो 280 साल तक जीवित रहे, ये सब डॉक्यूमेंटेड है, आप देखेंगे तो पता चलेगा कि हाँ वो 280 साल तक रहे। वो पंचगंगा घाट पे रहते थे और जाके गंगा जी में कई दिनों तक गहराई में जाके वो अपना ध्यान करते थे। तो अब ये बताइए कौन सी ये SAMANYA Vigyan की दृष्टि से कैसे संभव है? सांस कैसे लेते होंगे? SAMANYA Vigyan जो है वो इसी, यानी कि जो मेडिकल साइंस है वो भी एक लिमिट से ज़्यादा आंसर्स नहीं दे पाएगी। ये लिमिटेशन, इसको SAMANYA Vigyan कहते हैं। ये SAMANYA Vigyan का क्षेत्र हो गया। लेकिन SAMANYA Vigyan में एक थोड़ा सा और एडवांस लेवल भी है, हालांकि वो काम भी कोई बहुत ही ऊंचे दर्जे के कोई योगी होंगे वही कर सकते हैं। वो वो होगा जैसे कि किसी पदार्थ की रचना करनी है और जैसे कि उसमें सूर्य सिद्धांत, Surya Vigyan की बात कर ली जाए, जो सूर्य में जो होते हैं उनके जो स्पेक्ट्रम होता है उसके अंदर आप देखेंगे जो उनके अंदर जो वर्ण होते हैं, कलर्स होते हैं, उनको रश्मियाँ कहते हैं, उनको जो है उनके कॉम्बिनेशन से, लेंसेज की सहायता से उनके कॉम्बिनेशन से अलग-अलग तरीके से किसी भी पदार्थ की रचना करी जा सकती है। और इसका प्रमाण अगर आप ढूंढने जाएंगे तो आप गूगल सर्च करें, उसमें बाबा विशुद्धानंद का नाम मिलेगा। बाबा विशुद्धानंद जो है उन्होंने शायद पहली बार Surya Vigyan को इंट्रोड्यूस किया था इस दुनिया में, और ये कि उन्होंने नट इंट्रोड्यूस किया था उसको बाकायदा उन्होंने सबके सामने और ये चीज़ ये चीज़ दिखाई। सूर्य विज्ञान के द्वारा जो है कई चीज़ों, पदार्थों की रचना कर देते थे वो। पुष्पों की रचना कर दी, या एक दूसरे, एक पुष्प को दूसरे पुष्प में कन्वर्ट कर दिया। ये सब बातें आपको गूगल सर्च करेंगे तो मिलेंगे, नहीं तो बाबा विशुद्धानंद के बारे में आप जानकारी इकट्ठी करें, आपको मिल जाएगी। बाबा विशुद्धानंद ने ये चीज़ सूर्य विज्ञान की जो है जो है इंट्रोड्यूस किया था इस संसार में। ये उसके द्वारा जो है बहुत सारी चीज़ों की रचना करके लोगों को दिखा भी देते थे और ये बातें प्रमाणिक हैं, डॉक्यूमेंटेड हैं। तो ये चीज़ हुई, लेकिन क्या सूर्य की रश्मियों से ही ये कोई चीज़, किसी पदार्थ का निर्माण हो सकता है? चंद्रमा की रश्मि, रश्मियों से नहीं हो सकता है? हो सकता है, उससे भी हो सकता है। वो आपको चंद्रमा का विज्ञान यानी चंद्र विज्ञान होगा, जो चंद्रमा की रश्मियाँ होंगी उनको भी समझना पड़ेगा। ये होता क्यों है? सवाल यह है कि ये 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 सारी चीज़ें जो है वो कैसे कर लेते थे? ये जो था, ये योग की बात नहीं थी। ये उनको जो जो सूर्य के जो रश्मियाँ थी उनका ज्ञान था। उनको पता था किसी पदार्थ में कैसे हम इनका कॉम्बिनेशन बना के हम किसी पदार्थ को बना सकते हैं। देखिए कि जो भी है कि जो जो भी इसका सिद्धांत क्या होता है, कोई भी चीज़ होगी जो ज, ज, जो भी हम देखते हैं, जिसको कहते हैं पिंड और ब्रह्मांड का सिद्धांत माने, हर चीज़ में हर चीज़ है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई फूल है, मान लीजिए गुलाब का फूल है, या मान लीजिए कि चमेली का फूल है, तो चमेली के फूल में क्या होगी कि वो जो चमेली जो हमको दिख रहा होगा सामने, वो चमेली का फूल जो होगा वो हमको दिख रहा है, उसमें चमेली के फूल के जो तत्व होंगे सबसे ज़्यादा हैं, तभी हमको दिख रहा है। इसका मतलब उसके अंदर के और फूलों के उसके अंदर तत्व नहीं हो सकते। या फूल छोड़िए, जो भी चीज़ हम सोच रहे हो, मान लीजिए सोच रहे हैं कि सोना है, सोने के उसके अंदर एटम नहीं होंगे, एटम होंगे। पिंड और ब्रह्मांड के सिद्धांत के अनुसार में जो हमारा पिंड यानी शरीर है उसी के अंदर ब्रह्मांड समाहित है। तो ये बात सारे पदार्थों में एप्लीकेबल है। तो अगर कोई इस, इस विद्या को जानता होगा तो वो क्या करेगा, वो वहाँ से उस जो चमेली का पुष्प है उसको सोने में भी कन्वर्ट कर सकता है, अगर वो जानता होगा तो। ये बात बड़ी बात हो जाएगी, लेकिन मैं चूँकि प्रमाणिक बातें ही करता हूँ वीडियोज़ के माध्यम से कि जहाँ पे किसी को कोई चांस ना रहे कि कोई इधर उधर भटक ना जाए कहीं, इसलिए जो सामने सामने प्रमाणिक के रूप में मैंने बाबा विशुद्धानंद को बताया आपको उदाहरण, आप सूर्य विज्ञान वाला उदाहरण वो देख लेंगे, उसमें तो आपको बात समझ में बात आएगी। अब ये तो इस मतलब बना भी सकते हैं, बिगाड़ भी सकते हैं किसी भी चीज़ को, ये साइंस है, ये जनरल साइंस की कैटेगरी में ही है। जब हम जनरल साइंस की अभी बात करी जो बिल्कुल स्थूल रूप से ये उसका थोड़ा सा एडवांस रूप हो गया, लेकिन ये उसी कैटेगरी में, ये योग योग वाले विज्ञान की दृष्टि में नहीं है। ये ध्यान रखिए, अब यहाँ योग विज्ञान की बात कर रहा हूँ आपसे, ये सूर्य विज्ञान से ऊपर की स्थिति हो गई।
यानी कि योग विज्ञान में क्या है? योग विज्ञान में जो भी सृष्टि संहार जो भी कुछ करना है, उसका सिद्धांत जो होता है वो इच्छा शक्ति होती है। इच्छा शक्ति के द्वारा ही योगी जो होता है, यानी जो बात जहाँ हम योग विज्ञान की बात करें सच्चे योगी की बात में हो गई। अच्छा योगी मतलब आप मेरे प्लेस देखेंगे तो वीडियो मिलेंगे उसमें, जो कि ऐसे योगी जो कि जिनका पूर्ण कुंडली जागरण हो गया है और उनके सारे कर्म जो है उनके समाप्त हो गए और वो अब जो है सिद्धावस्था की तरफ़ में चल रहे हैं वो। हो भी सकते हैं सिद्धा, सिद्ध बन भी जाए या बीच में यात्रा में कहीं हो गए, क्योंकि कोई एंड तो है नहीं इसका। जब तक उनको अगर वो देखना है सृष्टि को तो देखने के लिए वो फिर साधना में करते रहते हैं अपना तो उनको चीज़ें दिखती भी रहती हैं, वो इंटरफेयर नहीं करते हैं। लेकिन उनकी जो इच्छा शक्ति होती है उसके द्वारा वो किसी भी पदार्थ का निर्माण कर सकते हैं, संहार कर सकते हैं। वो इसलिए कर लेते हैं कि वो जो होता है वो सब कुछ वो पिंड और ब्रह्मांड के हिसाब से वो दोनों से जैसे जुड़ गए, हर चीज़ को अपनी आत्मा में ही जैसे समझते हैं वो। और ये समझ लो कि जहाँ आप अगर वीडियो आप इसी को देखेंगे, जब वीडियो नंबर तीन में संसार की रचना, उसमें आपको बात समझ में आएगी। और पंचमुंडी आसन वाले वीडियो में भी आप देखेंगे तो बात समझ में आएगी। जब शाक्तान का स्तर आता है तो वहाँ ईश्वर सदाशिव का स्तर आता है। जहाँ ईश्वर की बात आएगी, वहाँ वो ये स्तर जो होता है सदाशिव के स्तर तक वो माया वाला स्तर रहेगा, मतलब संसार के स्तर रहेगा। ईश्वर के स्तर से माया वाली बात रहेगी तो वो उस स्थिति में रहते हैं कि वो वहाँ पे माया को भी कंट्रोल में कर सकते हैं, क्योंकि वो स्थिति का भेदन कर चुके होते हैं। तो वो माया की रचना भी कर सकते हैं, यानी किसी पदार्थ की रचना भी कर सकते हैं। और दूसरे एक्सप्लेनेशन से वो पूरी तौर पे अपनी, जो कहना चाहिए पिंड ब्रह्मांड के अनुसार वो अपनी पूरी आत्मा से कहना चाहिए जुड़े हुए होते हैं अपने, और वो उस चीज़ को महसूस करते हैं, उसी आत्मा में कहना चाहिए उनकी स्थिति होती है। वो हमेशा वो अद्वैत की भूमि में रहते हैं, यानी अद्वैत की स्थिति में रहते हैं, कोई भगवान से हमेशा ही जैसे जुड़े रहेंगे वो। तो इस कारण से उनके अंदर में माया शक्ति से वो ऊपर हो जाते हैं। इसलिए अपनी केवल इच्छा मात्र से ही वो किसी भी वस्तु का, किसी भी वस्तु का संहार भी कर सकते हैं और उसको बना भी सकते हैं, यानी सृष्टि भी कर सकते हैं। ये इस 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 हिसाब से वो इस, इस हिसाब से भी कर सकते हैं कि वो उनको पता है कि हर चीज़ में हर चीज़ है, यानी कि जिस प्रत्येक वस्तु में सभी वस्तुओं के परमाणु हैं, यानी सभी वस्तुएं जो सर्वात्मक हैं। तो ये इस दृष्टि से भी वो निर्माण कर सकते हैं। कोई चीज़ मान ली कि नष्ट हो गई, जला दी गई या अब नष्ट हो गई, तो उन्होंने उसका एक परमाणु भी ढूंढा, उसको सारे परमाणु को अट्रैक्ट करके उसको जहाँ जहाँ वो सृष्टि में होंगे उनको खींच के वापस उसकी रचना भी कर सकते हैं। इसी इसी कारण से जो होता है, जो वर्ण होते हैं, अल्फ़ाबेट्स होते हैं, वर्णमाला जो होती है, प्रत्येक अक्षर में एक अक्षर में, जैसे का है, का में पूरी वर्णमाला भी है, खा में भी पूरी वर्णमाला है, यानी हर अक्षर के अंदर पूरी पूरी वर्णमाला भी है। उस दृष्टि से भी ये किसी भी तरीके की संरचना कर सकते हैं, वो मंत्रात्मक रूप से भी यदि करना चाहें तो।
मतलब कहना कि ये मैं योग विज्ञान की बात कर रहा हूँ, और मैंने आपको पहले ही बताया कि योग विज्ञान में भी तेलंग स्वामी जी का आपको उदाहरण दिया, मैं जो कि जल में जाके, माँ गंगा में जाके, गहराई में जाके अपनी ध्यान साधना करते थे, तो वहाँ पे उनके लिए SAMANYA Vigyan से तो उनको बताया नहीं जा सकता क्या है। बाबा विशुद्धानंद ऐसे थे कि जो कि वायु गमन करते थे। ये आप डॉक्यूमेंटेड चीज़ें आप देखिएगा, जो आप ये आपको बात और समझ में बात आएगी कि ये ये सब जहाँ जहाँ वायु गमन की बात आ रही है तो उसको किस तरीके से वो कर लेते थे, वो कौन से फिजिक्स का वहाँ पे जो सिद्धांत होंगे उसको जो है वो पालन हो रहा होगा वहाँ पे। कई बार ऐसे करते थे कि उनके जो शरीर में जैसे कि कोई माला वगैरह वो अपने शरीर में से ही निकाल के वापस जो भी पूजा वूजा करनी होती थी उनको करने के बाद वापस अपने शरीर में घुसेड़ के अंदर डाल देते थे। अब आप सोचिए कि कितनी वैसी बात है, कोई सोच सकता है कि एक कोई माला लेके अपने वापस अपनी बॉडी के अंदर में, अपने हाथ के अंदर में ले जाके दबा के अंदर दबा दिया और वो अंदर चली गई। ये किस सिद्धांत से माना जाएगा, कौन से विज्ञान से माना जाएगा? और ये बातें डॉक्यूमेंटेड हैं, मतलब प्रमाणिक हैं। <clears throat> जो लोग प्रमाणिक ढूंढते रहते हैं उनको लिए मैं विशेष बात बता रहा हूँ। देखिए, विवेकपूर्ण जो दृष्टि होती है उसके हमको अगर समझना है तो हमको इस हिसाब से भी समझना है, हमको स्थूल को भी समझना है और सूक्ष्म को भी समझना है, तब बातें समझ में आएगी। और अगर विवेकपूर्ण दृष्टि नहीं है, यानी जो विवेकपूर्ण दृष्टि को कहते हैं कि हम या तर्क संगत जो दृष्टि होती है उसको रेशनल कहते हैं, तो ये इरेशनल बात हो जाएगी कि हम सूक्ष्म को देखते ही नहीं है, समझना चाहते भी नहीं है, और हम जो है अपनी जो है कुतर्कों में फंस के अपनी जो स्थूल दृष्टि है उसी में फंसे हुए हैं, उसके आगे विज्ञान को समझते भी नहीं है। ये बात तब आती है जब शास्त्रों का अध्ययन न किया जाए और अध्ययन के बाद उनका उनका उनको साधना ना करी जाए। बिना साधना के सूक्ष्म चीज़ समझ में भी नहीं आती, तो इसीलिए जो होता है वो कुतर्कपूर्ण दृष्टि जो है वो पैदा हो जाती है। अब मैं आपको एक परम विज्ञान की बात और बता रहा हूँ। परम विज्ञान आप जब देखेंगे तो आपको और समझ में बात आ जाएगी। ये योग विज्ञान से भी ऊपर की स्थिति है। यहाँ योगी की इच्छा नहीं चलेगी। अभी मैंने आपको योग विज्ञान में बताया, यहाँ योगी की इच्छा चल रही है, अभी वो रचना कर रहा है, कर सकता है जो चाहे तो। परम विज्ञान वाले आएगी वहाँ की उसकी उसकी, उसकी इच्छा समाप्त। अब किसकी इच्छा रह जाएगी? महाशक्ति की। वो अपनी महा इच्छा के अनुसार में जो करने चाहेंगे वो करेंगी। उसके बारे में कोई भी सही से नहीं बता सकता है। जो सच्चे योगी हैं अगर वहाँ पहुँच गए उस स्थिति तक तो केवल दृष्टा मात्र रहेंगे और वो महा इच्छा में अपनी इच्छा को विलीन कर देते हैं, और फिर वो जैसा भी महा इच्छा बताएंगी या जैसा चाहेंगे उस हिसाब से वो करते हैं। वो वो स्थिति, वो विज्ञान कैसी, वो ब्रह्मांड की रचना भी कर देंगी और बना भी देंगी ब्रह्मांड के प्रकृत्यान मायान शक्तान सारी रचना करते हुए वापस भी खींच के सबको डिस्ट्रॉय कर देंगी, खत्म कर देंगी। इसमें महाप्रलय की स्थिति ले आएंगी। तो ये कौन सी साइंस में आ रहा है? SAMANYA Vigyan से तो समझ ही भी नहीं आएगा। अब अभी हम गुरुत्वाकर्षण में फंसे हुए हैं, इलेक्ट्रिसिटी में फंसे हुए हैं। ये जो जो भी फिजिक्स के सिद्धांत इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स इसी में फंसे हुए हैं। यानी इस तरीके के जो भी हम साइंस अभी पढ़ते हैं, ये बहुत ही छोटे लेवल में है, स्थूल विज्ञान की मान मानना चाहिए उनको SAMANYA Vigyan. लेकिन इनका हमारे जो कि भौतिक शरीर है, इसलिए बहुत भरपूर उपयोग भी है और उस दृष्टि से हमको इस लोअर लेवल से लेकर हाईएस्ट लेवल तक के बारे में सोचना चाहिए। हाँ, हाईएस्ट लेवल जुड़ने के लिए, स्थूल से सूक्ष्म जुड़ने के लिए हमको साधनाएं करनी अति आवश्यक है। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जान, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।